बचपन से हम यही सुनते आए हैं, IIT क्रैक कर लो। हर दूसरे मां बाप की यह दिली तमन्ना तो जरूर होती है, और अगर आप middle class फैमिली से हो तो ये तो मूल मंत्र है। भाई IIT को क्रैक करने का मतलब होता है professional success, intelligence, money, job security. IIT का मतलब आपकी सोसाइटी में इज्जत और मैरिज मार्केट में तो वैल्यू चौगुनी। ठीक है, आईएएस का रुतबा कुछ और ही होता है, लेकिन IIT का मतलब USA, green card, tech company, CEO, crore plus salary.
पीछे का बंगला देखो इडियट्स, 3.5 मिलियन।
लेकिन हाल ही में IIT के करोड़ प्लस हेडलाइन से ज्यादा कंगाली के न्यूज खबर में रहे हैं। जॉब प्लेसमेंट्स जो हुई नहीं, सैलरीज 10 लाख रुपए पर एनम ऑफर हो रही हैं, सैकिंग्स कंपनी को ज्वाइन करने के इमीडिएटली बाद और IIT कैंपस में अनफॉर्चुनेट सुसाइड केसेस। क्या है भाई आज प्रॉब्लम? क्या आज के डेट में IIT में एडमिशन एक सक्सेस का फॉर्मूला है? क्या IIT के हाइप के चलते लाखों स्टूडेंट्स पर क्रशिंग प्रेशर डाला जा रहा है? क्या है IIT और इंजीनियरिंग डिग्रीज का असली सच? देखो आज के एपिसोड में ना आ, कुछ कड़वे डेटा पॉइंट जरूर होंगे, तो अगर मदर सिस्टर करना है तो कमेंट सेक्शन पे जरूर लिख देना, लेकिन उससे पहले खुले दिमाग से दो बातें सुन लो, क्योंकि हर चीज के दो पहलू होते हैं। और जहां IIT के सक्सेस के इतने बड़े-बड़े हेडलाइंस हमें दिखते हैं, उसी समय उसके शॉर्टकमिंग्स और उसके फेलियर्स को अगर हम नजरअंदाज करते रहे तो आज के स्टूडेंट्स को कल बहुत ज्यादा सफर करना पड़ेगा। आज भी IIT और इंजीनियरिंग डिग्रीज हजारों लोगों के लिए एक बेहतर जिंदगी का रास्ता है, इसमें कोई डिबेट नहीं है। लेकिन जैसा कि म्यूचुअल फंड में कहा जाता है ना, please read the offer documents carefully before investing, वही काम आपको एजुकेशन में भी करना जरूरी है। क्या है IIT का फाइन प्रिंट, देखते हैं। और फाइनली, नहीं मैं IIT क्रैक नहीं कर सकता हूं, नहीं मैं अपने आप को उतना बुद्धू नहीं समझता हूं, लेकिन बचपन से ही मैंने पीयूष जी की बातें दिल से ले ली थी।
Don't get into those maths.
और जो इतने परिश्रम के बाद IIT को क्रैक करते हैं, मैं उन्हें नमन करता हूं, मैं उन्हें सलाम करता हूं। लेकिन आज के एपिसोड में अगर आपको डेटा पॉइंट और अगर आपको लॉजिक सेंसिबल लगे तो ये एपिसोड अपने पेरेंट्स के साथ शेयर करिए। अगर आप एक पेरेंट हो तो अगर आप ये डेटा देखते हो तो शायद आपको ये बात समझ में आ जाएगी कि तरक्की के और भी रास्ते हैं आज हमारे देश में IIT और इंजीनियरिंग को छोड़कर। मेरा बेटा इंजीनियर बनेगा का टाइम हो चुका है, और कम से कम जबरदस्ती तो अपने बेटे को इंजीनियर मत ही बनाना।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
सबसे पहले आसान और ऑब्वियस क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। एग्जाम पर भी यही सिखाया जाता है ना। तो क्या IIT ज्वाइन करने से नौकरी मिलती है? क्या नौकरी पक्की होती है? कि कंपनीज की क्या लाइन लगी रहती है सारे आईआईटीज के सामने? कैरियर्स 360 में महेश्वर पेरी ने IIT में 2021 के प्लेसमेंट्स का डिटेल्ड एनालिसिस किया और रिजल्ट्स कुछ चौंका देने वाले हैं।
20 से 23% IIT graduates 4 साल की मेहनत के बाद, लाखों रुपए खर्च करने के बाद बेरोजगार रहे। प्लेसमेंट सीजन के बाद भी IIT का टैग जरूर रहा उनके पास और शायद कुछ टाइम बाद उन्हें कहीं और नौकरी मिल भी गई होगी, लेकिन सवाल यह है कि प्लेसमेंट पे उन्हें नौकरी क्यों नहीं मिली? जवाब है the course that they take. देखिए कुछ डेटा पॉइंट्स। IIT Roorkee 60% of students of engineering physics, 35% of civil engineers, 33% of industrial engineering students की प्लेसमेंट्स नहीं होती हैं। IIT Kharagpur 55% of biotech engineers, 33% of aerospace engineers, 30% of civil engineers नहीं मिलती उनको placement. IIT Hyderabad, new age IIT, 77% of metallurgical science students, 57% of civil engineers, 41% of chemical engineers placement नहीं होती है। IIT Kanpur, prestigious IIT, 48% material sciences and engineering, 44% bio engineering के स्टूडेंट्स को नौकरी नहीं मिलती है। IIT madras, लेगेसी IIT, इतना प्रेस्टिजियस, 23% ओवरऑल स्टूडेंट्स को प्लेस नहीं कर पाई 2021 में। 41% of material engineering students, 46% of engineering physics and 37% of ocean engineering students की नौकरी नहीं लग पाती है। मॉरल ऑफ द स्टोरी, अगर आपने प्योर इंजीनियरिंग ली है तो नौकरी मिलने में आपको मुश्किल हो सकती है। और यह बात IIT की हम कर रहे हैं, अभी हम सैलरी तक नहीं पहुँचे, नॉन IIT तक नहीं पहुँचे, ये बेस्ट इंजीनियरिंग कॉलेजेस की हालत की बात हो रही है। National international companies tech sector में बेस्ट ऑफर्स देती हैं, लेकिन हमारे देश में टॉप क्लास कोर इंजीनियर्स को मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में jobs नहीं मिल पा रही हैं। ये क्या दर्शाता है? ये दर्शाता है कि हमारे देश में मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में हालत क्या है, क्योंकि ऐसे इंजीनियर्स की तो भारी डिमांड होनी चाहिए। या फिर ऐसा हो रहा है कि manufacturing companies non IIT colleges में जाकर सस्ता टैलेंट पिकअप कर रही हैं। लेकिन बात साफ है, आज के कंपेरेटिव जमाने में आपकी स्पेशलाइजेशन का बहुत ज्यादा महत्व है, ना कि आपके इंस्टीट्यूशनल टैग का। IIT का टैग आपके लाइफ को गारंटी शायद नहीं कर पाएगा जितना आपकी स्किल्स और आपकी स्पेशलाइजेशन गारंटी करेगी। इंक्रीजिंगली कंपनीज भी ना आपके स्पेशलाइजेशन को देख रही है, आपकी कोर कॉम्पिटेंस को देख रही है, आपके एडिशनल स्किल सेट्स को देख रही है, ना कि आप कौन से कॉलेज से हो या कौन से इंस्टीट्यूशन से हो। अब आते हैं दूसरे बड़े प्रॉब्लम पर। क्या IIT में अगर आपको नौकरी मिल जाती है, आपकी सैलरी क्या उतनी होगी जितना अखबारों में पढ़ते हैं? तो चलो मान लेते हैं आप उस 20-25% में नहीं आते हो जिन्होंने कोर्स ठीक से चूज नहीं किया, नहीं मिला उन्हें, मेहनत नहीं की या प्रेशर नहीं हैंडल कर पाए, आपने सब कुछ किया, तो इसका मतलब आपकी जिंदगी सेट होनी चाहिए। लेकिन रिक्रूटमेंट एक्सपर्ट्स की एक स्टडी जो कि economic टाइम्स में छपी, यह दर्शाती है कि 50 लाख पर एनम वाली सैलरी, जो अच्छी वाली सैलरी है, यह मिलती है IIT के ग्रेजुएट्स को मिलती है। 960 स्टूडेंट्स को ऐसी सैलरी मिली। लेकिन ये 960 क्या है? ये 6% है ऑफ द टोटल स्ट्रेंथ। तो बाकी 90% प्लस स्टूडेंट्स का क्या? उसके बारे में तो कोई नहीं लिखता हेडलाइंस में। इस स्टडी के अनुसार 54% ऑफ स्टूडेंट्स ऑफ IIT के टॉप टियर इंस्टीट्यूशंस, जो बेस्ट आईआईटीज हैं, लगभग 7000 स्टूडेंट्स की बात कर रहा हूं मैं, और 50% स्टूडेंट्स जो अगले टियर में आते हैं, लगभग 2200 स्टूडेंट्स की बात कर रहा हूं, उनको अगर आप सब मिला ले तब जाकर 10 to 16 lakh rupees per year उनकी सैलरी होती है। उनके क्वालिफिकेशन से इसे रीजनेबल पे स्केल में माना जाता है। माने आप सोचिए आधी IIT की बात हो रही है जिसे सिर्फ 10 या 15 लाख के रेंज पे सैलरी मिल रही है। इस स्टडी का यही कंक्लूजन है कि कुछ हाई परफॉर्मिंग प्लेसमेंट्स को छोड़कर IIT की सैलरी काफी नॉमिनल रेंज में आती है। मिंट में देवीना सेनगुप्ता ने हाल ही में एक बहुत चौंका देने वाला आर्टिकल लिखा, ऐसे केसेस दर्शाए जहाँ 6 और 8 लाख रुपए के जॉब ऑफर्स मिल रहे हैं IIT graduates को, और वो भी वेदांता जैसे बड़े कंपनीज से। ये, ये वाले फिगर्स तो कभी हेडलाइंस नहीं बनाते हैं। अगेन मैं इस बात पर डाउट नहीं कर रहा हूँ कि ऐसे केसेस हैं जहाँ करोड़ प्लस की नौकरियाँ लग रही हैं। Investment banks, high frequency trading, quant firms हैं, मैं मानता हूँ, जो ऐसी गगनचुंबी सैलरीज दे रही हैं। लेकिन यह भी सच है कि 10-10 लाख रुपए की सैलरीज ऑफर हो रही हैं या वो भी नहीं। कंप्यूटर साइंस, इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिकल जैसे कोर्सेज में प्लेसमेंट्स अच्छे होते हैं, लेकिन सिविल, केमिकल इंजीनियरिंग के अच्छे दिन या अच्छे साल वो नहीं चल रहे हैं। IIT में 90 प्रोग्राम पढ़ाए जाते हैं, जाहिर सी बात है कि सबको अच्छे सैलरीज नहीं मिल सकते हैं। लेकिन अचंभे की बात यह है कि आज के डेट में कुछ कंपनी 7 लाख तक पैकेजेस ऑफर कर रही है IIT graduates को, देश के बेस्ट इंस्टीट्यूशंस को। आईटी सर्विसेज कंपनीज एक स्टेप और आगे, Wipro, Infosys, Tata consultancy services, HCL छोटे इंजीनियरिंग कॉलेजेस पर फोकस करते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ और भी सस्ते प्लेसमेंट्स उनको मिल जाते हैं। प्लेसमेंट सीजन 4 साल के बाद एक और क्रशिंग एक्सपीरियंस होता है IIT स्टूडेंट्स के लिए। हम लुक्रेटिव जॉब छोड़कर बिजनेस शुरू करने वाले आईआईटीएंस को तो हीरो बना देते हैं, लेकिन उनके बारे में कभी नहीं सोचते हैं जिनके पास ये ऑप्शन ही नहीं होता है। लोन, फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटीज को पूरा करते करते उनके पास ये ऑप्शन ही नहीं होता कि वो जॉब ना लें। उनके लिए जॉब लेना और पहला जॉब ऑफर लेना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। और रिक्रूटमेंट के समय एक और बहुत बड़ा स्टम्बलिंग ब्लॉक जो IIT स्टूडेंट्स के लिए आता है, lack of presentation and communication skill, जो आज के जमाने में और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है। अब इसमें हमारी एजुकेशन सिस्टम की भी गलती है, क्योंकि हमें इंग्लिश रीडिंग और ग्रामर के रूल्स तो पढ़ा दी जाते हैं क्लासरूम में, लेकिन real life conversation skills, how to be a confident speaker, ये तो हमें सिखाना ही भूल गई हमारी एजुकेशन सिस्टम। Cambly जैसे प्लेटफॉर्म्स आपको अपनी इंग्लिश कॉन्वर्सेशनल स्किल्स फ्लुएंट करने का मौका देती है। Cambly आज हमारे एपिसोड के पार्टनर्स हैं और ये एक प्लेटफॉर्म है जो आपको one on one conversation with native English speakers के माध्यम से आपके कॉन्फिडेंस, आपकी इंग्लिश स्पीकिंग फ्लुएंसी को एक्चुअली बढ़ाती है। अब Cambly ने ग्रुप क्लासेस भी लॉन्च कर दी है, जिससे इंग्लिश प्रैक्टिस करना आपके लिए और भी अफोर्डेबल हो जाता है। देखिए, यूके, यूएसए में बेस्ड नेटिव इंग्लिश स्पीकर्स के साथ आप ग्रुप डिस्कशन कर सकते हैं। 60 मिनट्स का एक क्लास है, एक ग्लोबल क्लास है जिसमें एक ट्यूटर है और आप ही के जैसे मैक्सिमम, मैक्सिमम 2 और स्टूडेंट्स हैं जो कि ब्राजील से हो सकते हैं, कोरिया से हो सकते हैं, फ्रांस, जापान से हो सकते हैं, जो आप ही की तरह इंग्लिश अपनी फ्लुएंट करना चाहते हैं। कल्चर, टेक्नोलॉजी, न्यूज, हॉबीज के बारे में आप डिस्कशन करिए, अपनी फ्लुएंसी बढ़ाइए। और ये उन लोगों के लिए काफी इंटरेस्टिंग और काफी इंपॉर्टेंट है जो एक फ्रेंडली, नॉन जजमेंटल एनवायरनमेंट में अपना इंग्लिश सुधारना चाहते हैं। साथ ही साथ exposure to global culture, because students are from all over the world.
वैसे तो Cambly का लिस्ट प्राइस है रुपीस 2378, लेकिन अगर आप नीचे दिए गए लिंक और साथ में दिए गए कोड the deshbhakt 999 माने TDB999 का इस्तेमाल करते हैं, then you get 1 month of a group class access just for rupees 999. That means it's effectively 60% off. लेकिन अगले एक महीने के लिए I hope that you will benefit from it. Anyways, back to the story. चलो IIT में घुस भी गए, कोर्स भी अच्छा सिलेक्ट कर लिया और प्लेसमेंट में फ्लुएंट प्रेजेंटेशन भी आपने दे दिया, तब तो आपकी जॉब गारंटी है ना, तब तो जॉब पक्की अच्छी वाली। <laughs> Not really. IITs तेजी से एक्सपैंड कर रही हैं पिछले कुछ सालों में। आज देश में 23 IITs हैं, the latest IITs being IIT Dharwad, IIT Jammu, etcetera etcetera. लेकिन नए कैंपस में ना वो आपको फैसिलिटीज मिलेंगी, ना आपको फैकल्टी मिलेगी और ना ही वो रिक्रूटर्स मिलेंगे जो आज भी लेगेसी IITs में जाना चाहते हैं। उसके ऊपर ग्लोबल रिसेशन जो अभी जाने का नाम नहीं ले रही है, तो कल तक के बूमिंग टेक सेक्टर और स्टार्टअप इंडस्ट्री जो हैवी रिक्रूटमेंट कर रहे थे, आज वो अपने आप को तहस नहस में देख रहे हैं। बायजूस देश का सबसे वैल्यूएबल स्टार्टअप, गोल्डमैन सैक्स सबसे प्रेस्टिजियस नाम, अमेजॉन दुनिया का one of the richest companies, सब लोगों को ताबड़तोड़ बाहर निकाल रहे हैं। और आईआईटीएन होने से आपकी जॉब गारंटी नहीं हो रही है इन कंपनीज में। इनफैक्ट हिमांशु की स्टोरी इंटरनेट पर काफी वायरल हुई। गिटहब, अडोब, फ्लिपकार्ट जैसे कंपनीज में काम करने के बाद आईआईटीएन हिमांशु ने मेटा ज्वाइन किया और वो भी कनाडा में, और वो मूव करते हैं कनाडा। लेकिन नौकरी ज्वाइन करने के 2 दिन बाद उनकी छटाई हो जाती है। ये सारे फायरिंग्स फिर से यही बात दर्शाती हैं कि आपकी स्किल्स मैटर करती हैं आज के डिजिटल इकोनॉमी में। IIT का टैग होने से आपकी जॉब सिक्योरिटी नहीं आती है। लेकिन हाँ, IIT में घुसना शायद दुनिया में सबसे कठिन कामों में से एक है। अ, यूपीएससी अभी भी नंबर 1 पर है। लेकिन सोचिए क्लास 10, क्लास 11 से आपने पढ़ाई शुरू कर दी, फिर कोटा और लोकल कोचिंग इंस्टीट्यूशन में घिसाई की, फिर 4 साल IIT में रगड़ाई की। अपने आप में यह प्रोसेस किलिंग है, इतना कि कोटा में तो सुसाइड्स के बाद सीलिंग फैंस हटाने तक की बात हो गई थी। पिछले बार 9 लाख स्टूडेंट्स जेईई मेंस में बैठे। IIT के टोटल सीट्स आज के डेट में 16,598 है। इनमें से आधे रिजर्व्ड हैं for the disadvantaged section of society. इसका मतलब coaching, IT fees, living expenses, सब कुछ मिला के 10-15 लाख रुपए चले जाते हैं एक डिग्री हासिल करने के लिए। और उसके बाद भी अगर सही जॉब नहीं मिले, हाई पेइंग जॉब नहीं मिले तो अनफेयर लगता है। बहुत सारे लोगों को जिनका IIT में एडमिशन नहीं होता है उनको रिजर्वेशंस अनफेयर लगता है। लेकिन अगर आप फॉर आर्ग्यूमेंट से एक रिजर्वेशन हटा देते हैं तब भी 9 लाख में सिर्फ 16,000 सीट्स, आपकी रेशियो कुछ खास इंप्रूव नहीं हो जाती है। और यह बात तो सबसे मजे की है कि IIT देश का बेस्ट इंस्टीट्यूट जहाँ ब्राइटेस्ट बच्चे जाते हैं, एक बार कंपनी से आपका ऑफर लेटर आ जाता है, आप किसी और इंटरव्यू पर नहीं बैठ सकते। वाह, क्या इसे ही कहते हैं इक्वल अपॉर्चुनिटी? और यह मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि पिछले कुछ सालों में अच्छी सैलरीज के चलते स्टूडेंट्स ने एडटेक सेक्टर में ताबड़तोड़ नौकरियाँ पाई और सबसे पहले यही नौकरी ले ली उन्होंने प्लेसमेंट सीजन में। लेकिन अब वीसी फंड्स खत्म होने के बाद एडटेक सेक्टर कोलैप्स कर रहा है और बहुत सारी नौकरियाँ जा रही हैं, इंक्लूडिंग IIT graduates. इक्वालिटी एक चीज है जो IIT में कम मात्रा में ही मिलती है, और मैं सैलरी पैकेट्स की भी बात नहीं करता हूँ जो कि हाईली अनइक्वल है। फरवरी के महीने में IIT madras में प्रोटेस्ट्स हुए जब एक स्टूडेंट ने सुसाइड कमिट किया और एक ने सुसाइड करने की कोशिश की। ऐसी ही एक घटना iit bombay में हुई एक दिन पहले। IIT madras में पिछले 10 सालों में 14 सुसाइड केसेस रिपोर्ट हो चुकी हैं और कुछ केसेस हैं प्रेशर की वजह से और कुछ because of discrimination on campus. IIT Bombay में एक दलित स्टूडेंट के सुसाइड के बाद chief justice of India Chandrachud तक ने यह चिंता जाहिर की कि हमारे इंस्टीट्यूशन में ऐसा क्या गलत हो रहा है कि हमारे स्टूडेंट्स अपनी जान ले रहे हैं, और वो भी द मोस्ट प्रेस्टिजियस स्टूडेंट जो कि हमारे देश का प्रतीक है इंटरनेशनली ऑल्सो। कुछ तो गलत है। लेकिन मैं IIT को अपने निशाने पर क्यों ले रहा हूँ, आप पूछेंगे। इसमें मेरा एजेंडा क्या है, मेरी औकात भी क्या है IIT से सवाल पूछने के लिए। एक्चुअली तो मैं जो IIT में जो स्टूडेंट्स जो ग्रेजुएट हैं उनकी बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ, वो हाईली इंटेलिजेंट पीपल है। लेकिन मैं ये सवाल इसलिए उठा रहा हूँ क्योंकि अगर ये देश के प्रीमियम इंस्टीट्यूशन के साथ ऐसा हो रहा है तो दूसरे देश भर में सैकड़ों जो और कितना 4000 प्लस जो और इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूशंस है उनकी हालत क्या होगी, सोचो। नीति आयोग ने सोचा और यह पाया। नीति आयोग के वाइस चेयरमैन पिछले साल राजीव कुमार ने यह पाया कि लगभग 50% इंजीनियर्स देश भर में बेरोजगार हैं, और यह भी कि हमारी जो हायर एजुकेशन है वो एकदम स्टैग्नेंट है। बहुत सारे कोर्सेज हैं, रियल वर्ल्ड में उसकी कोई महत्व ही नहीं है। आईआईटीज को भी इसको समझना होगा immediately. Artificial intelligence, machine learning, deep learning, robotics में बहुत सारे और कोर्सेज इंट्रोड्यूस करने होंगे, और कोर्सेज 5 और 10 साल में रिवाइज नहीं होने हैं, every year every term revise होना होगा। खुद नीति आयोग यह बात मानती है कि भारत आर एंड डी में सिर्फ 0.8% ऑफ जीडीपी स्पेंड करती है। यह दुनिया में वन ऑफ द लोएस्ट में काउंट किया जाता है। साउथ कोरिया 4.5% ऑफ जीडीपी स्पेंड करती है, इसलिए छोटा सा देश इनोवेशन लीडर है दुनिया भर में। आईआईटीज को इमीडिएटली अपने कोर्सेज को रिवैल्यूएट करना होगा, खासकर कि वो ट्रेडिशनल pure science और इंजीनियरिंग ब्रांचेस जिसमें अब ऑटोमेशन और एआई के चलते क्वालिटी और स्किल्स की जरूरत है, ना कि क्वांटिटी, जो कि आज हमारी IIT करने की कोशिश कर रही है। मैन्युफैक्चरिंग, कंस्ट्रक्शन प्रोसेसेस में भी ऑटोमेशन और थ्री डी प्रिंटिंग के चलते कम लोगों की जरूरत होगी, कम इंजीनियर्स की जरूरत होगी। और इसीलिए अगर इकोनॉमी कल ठीक हो भी जाती है तो आईआईटीज और इंजीनियर्स को अपनी स्किल सेट्स और ऑफरिंग्स बढ़ानी होंगी। हमारे देश में सॉफ्ट स्किल्स की इज्जत हमेशा कम ही रही है, लेकिन ऑटोमेशन के साथ, एआई के साथ वही सॉफ्ट स्किल्स और इंपॉर्टेंट होती जाएँगी। वो स्किल्स और काम जो कंप्यूटर नहीं कर पाएगा उनकी ज्यादा इज्जत होगी।
तो IIT हमारे देश का हमेशा एक हीरा रहेगा, लेकिन हमारे देश के कोयले के खानों से और भी हीरे निकलेंगे जो ना होंगे इंजीनियर ना होंगे डॉक्टर। लेकिन हमारी सोसाइटी को उन हीरो को पहचानना होगा, उन्हें मानना होगा, उन्हें कीमती समझना होगा, तभी बात बनेगी।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
The deshbhakt पर हम बार-बार सॉफ्ट स्किल्स पर काफी एम्फेसिस देते आए हैं। मैं इंजीनियरिंग एक्सपर्ट तो नहीं हूं, लेकिन मैं आपको जरूर कहूंगा कि आप अपने सॉफ्ट स्किल्स अपग्रेडेड रखिए, क्योंकि आज के डेट में वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गए हैं। और Cambly जैसे एक प्लेटफॉर्म से आप अपनी इंग्लिश स्पीकिंग और कॉन्वर्सेशनल स्किल्स जरूर बेहतर कर सकते हैं। अगर आप नीचे दिए गए लिंक से Cambly डाउनलोड करते हैं एंड यूज करते हैं कूपन कोड TDB999, तो आपको एक महीने के ग्रुप सेशंस मिलते हैं ओनली फॉर 999 रुपीज। मेरे ख्याल से ये 60% ऑफ, अ, ऑफर आपके लिए काफी वैल्यूएबल साबित होगा। Do try it out once. Thanks for watching.